जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में हम Important Reports and indices देखेंगे। तो इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट करूंगा मैं Mayur Mogre. आप मुझे Facebook पर, instagram पर फॉलो कर सकते हो। आपकी कोई भी क्वेरीज है आप मैसेज कर सकते हो, और अगर आपको PDF चाहिए तो आप telegram पर फॉलो कर सकते हो। लिंक सबकी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। शुरू करते हैं ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट। अब ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जो है कौन पब्लिश करता है, तो world economic forum publish करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। कब से स्टार्ट हुआ है? 2006 से स्टार्ट हुआ है। अब यहाँ पर क्या होता है, तो जैसे ये वर्ड बताता है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, मतलब जेंडर जो इनइक्वालिटीज़ है यहाँ पर ये पब्लिश करता है। तो इसमें जो भारत का रैंक है वो 108 रैंक है, वो हम आगे देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो मेजर्स है ये किस तरीके से होते हैं, रिपोर्ट क्या एग्जामिन करता है यहाँ पर। तो याद रखने के लिए भी मैंने यहाँ पर एक चीज़ लाई है। जैसे कि सबसे पहली चीज़ हम इस तरीके से याद रख सकते हैं कि सबसे पहली चीज़ क्या होना चाहिए। सबसे पहली चीज़ आती है कि जो एक लड़की है वो पैदा हुई है तो उसका सर्वाइवल वहाँ पर होना चाहिए, उसकी हेल्थ वहाँ पर अच्छे से रहना चाहिए। तो पहला फैक्टर वही आता है, हेल्थ एंड सर्वाइवल। इसका मतलब है कि outcome of life expectancy and sex ratio. तो यहाँ पर ये पहला आता है हेल्थ एंड सर्वाइवल। अब यहाँ पर हेल्थ एंड सर्वाइवल जो है वो लड़की की अच्छी हो गई है, तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद उसे एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करना पड़ेगा। दूसरा आता है education attainment, outcome on access of basics and higher education, यहाँ पर दूसरा फैक्टर आता है। अब यहाँ पर एजुकेशन जब मिल जाती है, तो एजुकेशन जब मिल जाएगी कोई लड़की को तो उसे क्या लगेगा, उसे लगेगा कि देश के लिए कुछ करना चाहिए, बराबर है, देश के लिए कुछ करना चाहिए। तो देश के लिए कुछ करना चाहिए मतलब क्या है, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट यहाँ पर मिलना चाहिए। पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मतलब क्या है, outcome on representation in the decision making structure. जो भी डिसीजन मेकिंग स्ट्रक्चर रहेगा उसमें कितना रोल होता है एक लड़की का, एक महिला का, तो वो यहाँ पर देखा जाएगा। अब पॉलिटिकल एम्पावरमेंट हो रहा है मतलब क्या है, यहाँ पर जो इनकम है, इनकम यहाँ पर जनरेट हो रहा है, मतलब इकोनॉमी जो है यहाँ पर बढ़ रही है, इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर बढ़ रही है, मतलब outcomes on salaries, participation level and access of higher skilled employment. तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं हम। और यहाँ पर याद रखने की किस तरीके से याद रखना है वो भी मैंने आपको बताया। अब मैंने इसलिए यहाँ पर लाया है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें भारत का जो रैंक है वो 108 रैंक है 144 कंट्रीज़ में से। अब यहाँ पर पहले अगर 2016 में अगर आप देखोगे तो 87th rank था, मतलब यहाँ पर स्लीप हुआ है। और अगर आप 2006 में देखोगे तो 98 था, मतलब 2006 से हमने इंप्रूवमेंट नहीं, हमारा डिग्रेडेशन हुआ है, यहाँ पर 108 रैंक आया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो फैक्टर्स है, चार पिलर्स है, इसमें सबसे वर्स्ट कहाँ पार्टिसिपेट किया है तो हम प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं। 141 रैंक है 144 कंट्रीज में से हेल्थ एंड सर्वाइवल में। दूसरा आता है इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन, जिसमें 139th rank है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एजुकेशनल अटेनमेंट जो है उसमें भी इतना खास नहीं है, 112वां रैंक है, लेकिन सबसे अच्छा जो है पॉलिटिकल एम्पावरमेंट में है, 15th rank है यहाँ पर। अब ब्रिक्स कंट्रीज देखोगे तो इंडिया जो है सबसे धंसा हुआ है ब्रिक्स कंट्रीज में से भी। तो यहाँ पर चाइना का रैंक 100 है, रशिया का 71 है, साउथ अफ्रीका का 19th है और ब्राज़ील का 90th है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो ब्रिक्स कंट्रीज से भी पिछड़ा हुआ है इंडिया, 108 रैंक है यहाँ पर।
और ऐसा भी हो सकता है कि इस तरीके से पूछा जा सकता है चाइना का ब्रिक्स कंट्रीज में से सबसे अच्छा रैंक जो है वो चाइना का है, तो ऐसा नहीं है, साउथ अफ्रीका का सबसे अच्छा रैंक है, यहाँ पर 19th rank है global gender gap report में। अब यहाँ पर हम आगे देखते हैं कि इंडिया का रैंक जो है वो लो क्यों है, दो indices की वजह से है, दो इंडिकेटर्स की वजह से है। दो कौन से है, तो सबसे पहला हेल्थ एंड सर्वाइवल जिसमें 141 रैंक है। अब ये क्यों है, क्योंकि हम देख सकते हैं कि इंडिया का पुअर सेक्स रेशियो है बर्थ लेवल पे, क्योंकि ज़्यादातर प्रेफरेंस जो होता है वो son meta preference है, जैसा हमने इकोनॉमिक सर्वे में देखा है son meta preference, जिसमें क्या बोला गया है कि जब लड़कियां जो है वो अनवांटेड गर्ल चाइल्ड्स होती हैं, मतलब उन्हें लड़का चाहिए होता है, लेकिन जब तक लड़का नहीं होता है तब तक लड़कियां जो है वो पैदा होती रहती है, तो वो कैसी हो गई, वो अनवांटेड गर्ल चाइल्ड हो गई। तो इसलिए यहाँ पर जो सन प्रेफरेंस होता है, इसलिए यहाँ पर जो हेल्थ एंड सर्वाइवल है वो यहाँ पर डिग्रेड हो गया है, 141th rank है। और economic participation and opportunities for women, अब यहाँ पर इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर क्यों कम हो रही है, ये भी इकोनॉमिक सर्वे में बताया गया है। जो इस साल का इकोनॉमिक सर्वे है उसमें बताया गया है कि जो भी महिलाएं होती है वो काम तब करती है जब वो नीड में होती है, जब उनकी फैमिली जो है वो नीड में होती है। लेकिन जो भी पुरुष होते हैं, फैमिली के जो पुरुष है, अगर वो सफिशिएंटली अर्न कर रहे हैं तो जो महिलाएं हैं उन्हें काम करने नहीं दिया जाता है। मतलब यहाँ पर नीड के हिसाब से जो है वो एम्प्लॉयमेंट वहाँ पर जनरेट होता है जो वीमेन है उनके लिए, रादर देन उन्हें काम करने की इच्छा है या नहीं उसके बदले। तो यहाँ पर सिर्फ नीड के तौर पर काम होता है, ना कि उनकी मर्जी के रूप में। तो इसलिए यहाँ पर इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो भी कम है, 139th rank है, 136 से डाउन हो गया है ये। अब यहाँ पर स्कोर जो है आपको देखने की ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी मैंने आपको अगर देखना ही है तो यहाँ पर मैंने आपको दिया है। इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि आइसलैंड जो है फर्स्ट कंट्री है, मतलब सबसे मोस्ट जेंडर इक्वल कंट्री है यहाँ पर, जिसका रैंक है 0.878, ये उनका स्कोर आया है। उसके बाद आता है नॉर्वे, फिनलैंड, तो ये सारी कंट्रीज आप देख सकते हो। तो पहला कौन सा है, आइसलैंड है। नेक्स्ट हम चलते हैं ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट पर। ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट जो है ये भी world economic forum जो है ये पब्लिश करते हैं। हाई लेवल प्रॉस्पेरिटी देखते हैं ये सब। उसके बाद कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट मतलब क्या है, यहाँ पर मेजर करते हैं set of institutions, policies, factors that set the sustainable current and medium term level of economic prosperity. अब इसके कौन से फैक्टर्स होते हैं, तो पिलर्स हम यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर 12 जो है 12 पिलर्स होते हैं यहाँ पर, तीन इसमें डिवाइड होते हैं, जैसे बेसिक रिक्वायरमेंट्स। बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या होती है, इंस्टीट्यूशन होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर में इंडिया का जो है वो जो रैंक है वो बड़ा है। उसके बाद माइक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, उसके बाद हेल्थ एंड प्राइमरी एजुकेशन। तो ये क्या हो गया, बेसिक रिक्वायरमेंट। अगर ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स ही ना हो तो आप इमारत खड़ी ही नहीं कर सकते हो, तो बेसिक रिक्वायरमेंट ज़रूरी है। उसके बाद इफिशियंसी एनहांसमेंट है, उसमें ये इतने पिलर्स दिए हुए हैं। उसके बाद इनोवेशंस भी तो चाहिए रहेगा, तब जाकर आप डेवलपमेंट कर सकते हो। तो ये इनोवेशंस के फैक्टर्स आते हैं। तो ऐसे 12 पिलर्स यहाँ पर दिए हुए हैं। उसके बाद इंडिया जो है 40th spot पर है 137 कंट्रीज़ में से world economic forum के द्वारा।
ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में। मोस्ट कॉम्पिटिटिव कंट्री रही है साउथ एशिया में और इम्प्रूव हुई है कुछ पिलर्स में, जैसे कि मैंने आपको बताया था इंफ्रास्ट्रक्चर में जो है ये डेवलप हुई है, इंप्रूव हुई है दो पोजीशन से, 66 रैंक है। उसके बाद हायर एजुकेशन एंड ट्रेनिंग में भी यहाँ पर 6 पोजीशन से इंप्रूव हुई है। उसके बाद टेक्नोलॉजिकल रेडीनेस में भी 3 पोजीशन से इंप्रूव हुई है। सबसे पहली कंट्री कौन सी है? स्विट्जरलैंड है। उसके बाद आता है यूनाइटेड स्टेट्स, उसके बाद आता है सिंगापुर, चाइना जो है वो 27th rank पर है, इंडिया जो है 40th rank पर है, उसके पीछे साउथ अफ्रीका है और ब्राज़ील है। तो अगर आप देखोगे ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, उसमें साउथ अफ्रीका और ब्राज़ील इंडिया से काफ़ी आगे है, लेकिन अगर आप कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स देखोगे तो उसमें इंडिया जो है वो साउथ अफ्रीका और ब्राज़ील से आगे है। उसके बाद आता है global enabling trade report 2016। Global enabling trade report जो है ये भी पब्लिश किया गया था 2008 में, world economic forum के द्वारा किया जाता है। उसके बाद enabling trade index measures the factor of policies and services that facilitate the trade in goods across borders and destination. तो यहाँ पर क्या है, जो भी अक्रॉस बॉर्डर्स जाएंगे यहाँ पर गुड्स, उनके बारे में यहाँ पर होता है एंड टू डेस्टिनेशंस। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर हो जाती है ग्लोबल एनेबलिंग ट्रेड रिपोर्ट। अब यहाँ पर इतने सारे फैक्टर जो है ये आते हैं, जैसे मार्केट एक्सेस आता है, बाद में बॉर्डर एडमिनिस्ट्रेशन आता है, टेलीकॉम एंड ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर आता है और बिजनेस एनवायरनमेंट आता है। तो इस तरीके से ये जो चार मेजर्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखने चाहिए चार मेजर जो है वो। उसके बाद ये जो चीज़ें हैं ये आपने ध्यान में ये नहीं भी रखी तो भी चलेगा, एक बार आप पढ़ लीजिए इसे। उसके बाद यहाँ पर each of this sub index contains 2 to 3 pillars that assess different aspects of the country trade environment. अब इंडिया का जो रैंक है यहाँ पर इंप्रूव हुआ है बाय 4 प्लेसेस टू 102 पोजीशन, 102 पोजीशन पे आया है 136 इकोनॉमीज में से। तो यहाँ पर इंप्रूव हुआ है, 102 रैंक आया है यहाँ पर। Among the BRICS nation, India, China, South Africa have improved their ranking from the previous edition. India's position जो है वो 102 पोजीशन पे आया है। साउथ अफ्रीका जो है इंप्रूव हुआ है 3 प्लेसेस से 50 to 55, while that of China stood at 61 compared with the previous ranking of 63। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं जो ब्रिक्स कंट्रीज है उसमें भी इंप्रूवमेंट यहाँ पर हुआ है। रशिया जो है वो ड्रॉप हुआ है टू 111 फ्रॉम 105, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, रशिया जो है वो ड्रॉप हुआ है। और ब्राज़ील जो है, ब्राज़ील और रशिया उनकी पोजीशन जो है वो स्लिप हुई है। नेक्स्ट चलते हैं inclusive development index 2018। Inclusive development index ये भी world economic forum जो है ये रिलीज करता है। इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स जो है एनुअल असेसमेंट ऑफ 103 कंट्रीज का होता है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस के बेस पर। Inclusive development index measures how the country's performance on 11 dimensions of the economic progress in addition to GDP। 11 यहाँ पर मेजर्स होते हैं, 11 मेजर्स में किस तरीके से, 11 डायमेंशंस में किस तरीके से परफॉर्म किया है वो यहाँ पर बताते हैं। तो यहाँ पर 3 कैटेगरीज है, जैसे growth and development, inclusion and intergenerational equality, और तीसरा आता है sustainable stewardship of natural and financial resources. तो यहाँ पर बाकी जो डायमेंशन है वो भी आप देख सकते हो, GDP, labour productivity, employment, health life expectancy, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंडिया का जो रैंक है वो 62nd है out of 74 emerging economies.
और उसके बाद यहाँ पर आता है India continues to be rank below neighbours Pakistan, Sri Lanka and Nepal in the inclusive development index. तो यहाँ पर पाकिस्तान का जो रैंक है 47 है, इंडिया का 62 है, श्रीलंका का 40 है, इंडिया का 62 है, नेपाल का 22 है, इंडिया का 62 है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो जो भी नेबरिंग कंट्रीज है उससे थोड़ा पिछड़ा हुआ है इंडिया इसमें। और यहाँ पर बाकी चीज़ें हैं, ये देखने की इतनी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ये जो है लुधियाना, हंगरी और अजरबैजान, ये जो है toppers among the emerging economies. तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। उसके नेक्स्ट यहाँ पर आते हैं वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। जैसे मध्य प्रदेश जो है उन्होंने भी यहाँ पर हैप्पीनेस इंडेक्स जो है वो शुरू किया है। World happiness reports in annual publication of United Nation Sustainable Development Solution Network. तो United Nation Sustainable Development Solution Network का ये रिपोर्ट है। रिपोर्ट जो है वो contains the ranking of national happiness and analysis of the data from various perspectives. पहला रिपोर्ट कब आया था? 1 अप्रैल 2012 में आया था पहला रिपोर्ट। और उसके बाद यहाँ पर इतने क्राइटेरियाज यहाँ पर दिए हुए हैं, जैसे कि GDP per capita, healthy years of life expectancy, social support, trust, perceived freedom to make life decisions and generosity. तो ये जो 6 यहाँ पर पैरामीटर्स है, 6 क्राइटेरियाज है, ये आपको ध्यान में रखने चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे ही पूछ सकते हैं कि इस क्राइटेरिया पर हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है वो दिया जाता है। इंडिया का जो रैंक है 122nd है ऑफ 155 कंट्रीज, तो ये काफ़ी पीछे है अभी India. India will be placed behind the majority of South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC countries के भी पीछे है, अपार्ट फ्रॉम अफगानिस्तान जिसका 141th rank है। In the previous edition of report India rank 118 rank था इंडिया का, तो अभी देख सकते हो आप पीछे गया है। तो हैप्पीनेस कंट्रीज़ सबसे पहली आती है नॉर्वे, डेनमार्क, आइसलैंड, और सबसे पिछड़ी हुई कंट्रीज़ अगर आप देखोगे तो ये आएगी जैसे सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, उसके बाद बुरुंदी, तंजानिया, सीरिया। तो ये आप देख सकते हो जो भी वॉर या फिर किसी सिविल जो कॉन्फ्लिक्ट्स में है वो सब पिछड़ी हुई रहेगी। यहाँ पर हेल्थ इंडेक्स, अब हेल्थ इंडेक्स जो है ये सबसे पहली बार नीति आयोग जो है इसने यहाँ पर रिलीज़ किया है, जिसका टाइटल था हेल्दी स्टेट्स प्रोग्रेसिव इंडिया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि नीति आयोग ने फर्स्ट टाइम यहाँ पर रिलीज़ किया है, तो इसलिए इसके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर नीति आयोग ने लॉन्च किया है, मतलब यहाँ पर कंट्रीज़ के बारे में भी तो नहीं रहेगा, यहाँ पर जो स्टेट्स है उसके बारे में दिया हुआ है, जो भारत के स्टेट्स है। All states and union territories based on their year on year incremental changes and overall performance in the states. All states and union territories have been ranked in 3 categories. तीन कैटेगरीज में यहाँ पर लाए गए हैं, जैसे लार्ज स्टेट है, स्मॉलर स्टेट्स है एंड यूनियन टेरिटरीज है। तो रिपोर्ट जो है वो डेवलप किया गया है नीति आयोग के द्वारा। टेक्निकल असिस्टेंस किसका लिया गया है? वर्ल्ड बैंक का लिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, वर्ल्ड बैंक का असिस्टेंस यहाँ पर लिया गया है। Ministry of Health and Family Welfare also consulted in this process. तो ऑब्वियस है कि हेल्थ से रिलेटेड है तो Ministry of Health and Family Welfare इसमें इंक्लूड की ही जाएगी। Report is the first attempt to establish an annual systematic tools measures understand the nation's health performance. तो यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है ये आ सकता है एग्जाम में।
इसमें ये सारी चीज़ें जो है ये इंक्लूड की गई है। तो इसका जितनी भी चीज़ें हैं सब आप पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। नियोनाटल मॉर्टेलिटी रेट, उसका under 5 mortality rate, full immunization coverage, institutional deliveries, people living with HIV और एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी। तो ये जो चीज़ें हैं बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स हैं यहाँ पर, ये भी आप ध्यान में रखिए। उसके बाद लार्जेस्ट स्टेट जो है उसमें से केरला, पंजाब, तमिलनाडु जो है वो टॉप किया है यहाँ पर उन्होंने। झारखंड, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तर प्रदेश जो है top 3 states in term of annual incremental performance. Annual incremental performance जो है उसमें इन्होंने टॉप किया है। उसके बाद Uttar Pradesh, Rajasthan, Bihar, Odisha, Madhya Pradesh occupied bottom ranks. अब यहाँ पर बॉटम रैंक्स कौन सी है, तो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, इन्होंने बॉटम रैंक यहाँ पर हासिल किया है। Odisha estimated to have highest neonatal mortality rate 35 per thousand live births. तो ये चीज़ जो हो गई ये हो गई लार्जेस्ट स्टेट्स के बारे में। उसके बाद स्मॉलर स्टेट्स आते हैं। स्मॉलर स्टेट में Mizoram rank first followed by Manipur on overall performance. तो सबसे पहले मिजोरम जो है उसने यहाँ पर टॉप किया है in terms of annual incremental performance. जो है एनुअल इंक्रीमेंटल परफॉर्मेंस होता है जिसमें कि झारखंड, जम्मू एंड कश्मीर और उत्तर प्रदेश इन्होंने टॉप 3 कंट्रीज रहे हैं। तो इसमें से कौन सी कंट्रीज है, तो Manipur rank top followed by Goa. उसके बाद यहाँ पर यूनियन टेरिटरीज जो है उसमें से लक्षद्वीप जो है उसने यहाँ पर बेस्ट परफॉर्मेंस यहाँ पर दिखाया है अपना। और यहाँ पर आप देख सकते हो कहाँ कहाँ कौन कौन सी कंट्री जो है वो स्टैंड की है। ओवरऑल परफॉर्मेंसेस में टॉप 3 केरला, पंजाब, तमिलनाडु है, बॉटम में बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश है। इंक्रीमेंटल में झारखंड, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तर प्रदेश है और बॉटम में गुजरात, हरियाणा और केरला है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। अब यहाँ पर इंक्रीमेंटल इंप्रूवमेंट मतलब क्या होता है? इंक्रीमेंटल इंप्रूवमेंट मतलब इंप्रूवमेंट का कितना स्कोप है। अब पहले ही बहुत ज़्यादा कोई डेवलप्ड है तो इंप्रूवमेंट का तो कम ही स्कोप रहेगा ना उसमें। अब ऑलरेडी यूपीएससी में पहला रैंक आया है तो उससे इंप्रूवमेंट क्या रहेगी, फर्स्ट रैंक से ज़्यादा इंप्रूवमेंट क्या रहेगी। तो इस तरीके से यहाँ पर ऐसा ही होता है कि जो टॉप कंट्रीज़ है उसका बेसिकली जो इम्प्रूवमेंट होती है, इंक्रीमेंटल इंप्रूवमेंट, वो कम ही होती है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो केरला जो है वो टॉप में है, इसलिए यहाँ पर इंक्रीमेंटल इंप्रूवमेंट जो है उसमें काफ़ी कम है जो केरला है वो। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो जो बॉटम है उसमें उत्तर प्रदेश है, इसलिए इंप्रूवमेंट के इसमें भी सबसे ज़्यादा जो है वो उत्तर प्रदेश यहाँ पर आ रहा है। तो इस तरीके से होता है ये चीज़। अब यहाँ पर कुछ जैसे एक स्टैंडर्ड होता है कि यूपीएससी जो है स्टैंडर्ड क्वेश्चन पूछ लेते हैं कभी कभी, तो यहाँ पर स्टैंडर्ड क्वेश्चन भी यहाँ पर मैंने इंक्लूड किया है। जैसे जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स जो है ये कौन रिलीज़ करता है, दूसरा आता है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है ये कौन रिलीज़ करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जो है ये कौन रिलीज़ करता है। तो मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, काफ़ी पहले बनाया था, I guess उसे 7 महीने तो हो गए होंगे। तो वो जब मैंने बनाया था तो उसमें मैंने ट्रिक्स भी इंक्लूड की है कि किस तरीके से कौन कौन सी जो इंस्टीट्यूशंस है वो कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करती है, उसके किस तरीके से हम ट्रिक्स से याद कर सकते हैं, तो वो भी मैंने यहाँ पर बनाया है उस वीडियो में। तो जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स, ये तीनों क्वेश्चन के जो आंसर है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, क्योंकि ये तो आपको पता ही होंगे, क्योंकि यूपीएससी जो है वो काफ़ी बार पूछ चुके हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर दिया ताकि एक बार आपका रिवीजन भी हो जाए। तो इस तरीके से हमारा जो वीडियो है ख़त्म होता है। आपको वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिए। है मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।